Next करते हैं surface integral. इसको एक एग्जांपल से समझते हैं। एग्जाम्पल क्या है? Consider a vector function v given है y square I cap plus 2xy plus z square j cap plus 2yz k cap, ठीक है। और यहाँ पे हमें एक डायग्राम दी गई है, वो क्या है? क्यूब गिवन है, एक क्यूब गिवन है। ये है एक्स एक्सिस, ये है वाई एक्सिस और ये है जेड एक्सिस। ये 1 है, ये भी 1 और ये भी 1 गिवन है, ठीक है। और हमें पूछा क्या है? Evaluate v dot dA। तो यहाँ पे क्या है? surface integral है, ठीक है। V dot dA find करना है। अब ये क्या है? क्लोज सरफेस है। अब आप सोचोगे कि किस सरफेस के अलोंग निकालना है, इस क्यूब को कौन इनक्लोज कर रहा होगा? उसके 6 के 6 सरफेस इनक्लोज कर रहे होंगे, तो हमें 6 के 6 सरफेस पे surface integral निकालना है। फिर क्या करना है? सबको ऐड कर देना है, तो ये आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो ये हो जाएगा v into dA first surface पे, फिर सेकेंड सरफेस पे, ठीक है, फिर थर्ड सरफेस पे, फिर फोर्थ सरफेस पे, ऐसे ही फिफ्थ पे हो जाएगा, फिर ऐसे ही सिक्स्थ पे हो जाएगा, ठीक है। अब अगर हम क्या करें, पहले इसको फर्स्ट मानते हैं, ठीक है, इसको मान लेते हैं सेकंड, इसको मान लेते हैं थर्ड और इसको मान लेते हैं फोर्थ, ठीक है। पहले हम जो चार सरफेस दिख रहे हैं उसकी बात करते हैं। तो पहले अगर हम इसकी बात करें, फर्स्ट सरफेस ये है, फॉर फर्स्ट सरफेस। तो अगर आप इस फर्स्ट सरफेस की बात कर रहे हो, ठीक है, इतने पोर्शन की बात कर रहे हो, तो इस सरफेस, ये सरफेस आपको किस में दिख रहा है, ठीक है, ये एक तो X X Y X Y axis के अलोंग है और ये क्या है, एक एक्स एक्सिस के अलोंग है। तो ये सरफेस एक्स वाई प्लेन में पड़ा है, ठीक है, ये क्या है, एक्स वाई प्लेन में पड़ा है। अगर एक्स वाई प्लेन में पड़ा है तो जेड कोऑर्डिनेट क्या हो जाएगा, 0।
तो इसके लिए z क्या हो जाएगा, 0, ठीक है। Z coordinate क्या हो गया है, 0। अगर इसका z coordinate 0 हो गया है और ये 0 है, ठीक है, और यहाँ पे x भी वेरी कर रहा है 0 to 1 और y भी वेरी कर रहा है 0 to 1, तभी हम इसको कवर कर सकते हैं, ठीक है। तो x भी वेरी कर रहा है 0 to 1 और y भी वेरी कर रहा है 0 to 1। अब हमें क्या चाहिए, v dot dA निकालना है, v dot dA along first path. अब v की वैल्यू देखो क्या है, ये रही y square I cap plus 2xy, z को क्या करना है 0, j cap ये 0 हो जाएगा, ठीक है। अब dA, अब याद रखना जो dA होता है वो ऑलवेज सरफेस के नॉर्मल और आउटवर्ड होता है, ठीक है। dA, A क्या है, एरिया एलिमेंट है, area element is always outward and normal to surface. जो एरिया एलिमेंट होता है वो ऑलवेज आउटवर्ड और नॉर्मल टू सरफेस होता है। तो इसके अलोंग अगर आप देखोगे, ठीक है, इस XY plane के अलोंग नॉर्मल कौन है, ये XY plane में पड़ा है, तो नॉर्मल कौन है उसका, Z ही होगा, ठीक है, नॉर्मल इसके Z ही होगा, तो ये हो जाएगा Z cap में। तो dA क्या हो जाएगा, के कैप में होगा, ठीक है, z direction में होगा। तो बाकी कौन से बचे हैं, dx और dy बचे हैं, क्योंकि यहाँ पे दो ही चीज़ें वेरी कर रही हैं, एक dx है एक dy है। dA किस डायरेक्शन में होगा, इन दोनों के नॉर्मल कौन होगा, के कैप, तो के कैप आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से आ जाएगा dx dy k cap. यहाँ पे ये तो टर्म ही ज़ीरो बन गई है, ठीक है। तो अगर आप देखोगे i dot k 0, j dot k 0, तो ये तो हमारे पास क्या बन गया है, ज़ीरो आ गया है, ठीक है। तो फर्स्ट टर्म आ गई है ज़ीरो, ठीक है। अब उसके बाद अब हम नेक्स्ट पे जाते हैं, ठीक है। नेक्स्ट फॉर सरफेस 2, अगर आप सरफेस 2 की बात करोगे मीन्स आप इस सरफेस की बात कर रहे हो, ठीक है, मीन्स आप इस सरफेस की बात कर रहे हो। तो अगर ये सरफेस आपको दिख रहा है, पहले तो इसको देखो कि ये किस प्लेन में पड़ा है, ठीक है, किस प्लेन में पड़ा है तो कैसे दिखेगा। ये देखो एक्स एक्सिस इस तरफ है, तो एक तो ये एक्स एक्सिस में है, ठीक है, वाई एक्सिस तो उस तरफ है, कोई भी नहीं है इसकी साइड, और जेड एक्सिस ऊपर की तरफ है, ये जेड एक्सिस के पैरेलल ये रहा, तो ये एक्स और जेड डायरेक्शन जेड प्लेन में है, एक्स जेड प्लेन में है, ठीक है। और ये पड़ा किस पे है, वाई इस पे, यहाँ पे पड़ा है, ठीक है। अगर ये इस पे पड़ा है तो यहाँ पे वाई की वैल्यू कितनी है, 1 है। तो सेकंड के लिए y की वैल्यू हो जाएगी 1, और x कहाँ से कहाँ वेरी करेगा, x very करेगा 0 से 1, ठीक है, 0 से 1, और z भी 0 से 1 वेरी करेगा। x भी 0 से 1 और y भी क्या है, सॉरी z भी क्या करेगा, 0 से 1 वेरी करेगा। अगर आप dA की बात करोगे, ठीक है, ये प्लेन है एक्स जेड प्लेन में, तो इसके परपेंडिकुलर कौन होगा, जे होगा, ठीक है, इसके परपेंडिकुलर कौन होगा, जे होगा, तो जे हो जाएगा इस यहाँ पे जे कैप और यहाँ पे हो जाएगा dx dz, ठीक है। अब यहाँ पे हमारे पास ये है, अब वैल्यू पुट कर दो। सेकेंड के लिए फाइंड करना चाहते हैं हम, v dot dA is equal to y की वैल्यू रख दी हमने 1, y की वैल्यू रख दी है 1, आई कैप आ जाएगा, प्लस 2 एक्स वाई की वैल्यू रख दी है 1 और जेड स्क्वायर ऐसे ही है, जे कैप, ठीक है, प्लस 2 वाई की वैल्यू 1 हो गई है, जेड के कैप, और इसकी वैल्यू क्या है, dx dz j cap, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, जे कैप के साथ किसका डॉट प्रोडक्ट, इसका डॉट प्रोडक्ट 1 होगा और आई और के के साथ क्या हो जाएगा, डॉट प्रोडक्ट 0 हो जाएगा। तो सिर्फ जे वाले कंपोनेंट्स बचेंगे, 2x plus z square, यहाँ पे dx dz, ठीक है, j dot j 1, और x और y 0 to 1 0 to 1 very कर रहे हैं। तो यहाँ से देखो क्या बनेगा, पहले Integration करते हैं। पहले हम अगर x के विद रिस्पेक्ट Integration करें तो क्या हो जाएगा, 2x square by 2 और इसका हो जाएगा z square x, ठीक है। लिमिट्स पुट कर दो 0 to 1, integration 0 to 1 dz के साथ हमने Integration करनी है।
तो क्या बनेगा, 2 के साथ 2 cancel, x square plus z square x 0 to 1 dz। तो यहाँ से आ गया है अपर लिमिट पुट की 1, x की लिमिट्स है ये, प्लस z square यहाँ पे 1, फिर लोअर लिमिट पुट करोगे 0 0 बन जाएगा dz, ठीक है। तो यहाँ से क्या बन जाएगा 1 plus z square dz, इसकी Integration 0 to 1। तो यहाँ से यहीं पे लिख देते हैं, तो Integration करो क्या आ जाएगा, z plus z cube by 3 0 to 1। तो यहाँ पे 1 प्लस 1 बाई 3 ये आ जाएगा 4 बाई 3, ठीक है। तो सेकंड के लिए, इसके लिए आंसर कितना आ गया है, 4 बाई 3 आ गया है, ठीक है। अब उसके बाद अब हम जाते हैं थर्ड सरफेस पे। अब हम थर्ड सरफेस की बात करते हैं, ठीक है। फॉर थर्ड सरफेस, तो थर्ड सरफेस को अगर आप देखोगे, ये सरफेस है, ठीक है। तो ये क्या है, एक तो y के पैरेलल पड़ा है और एक x के पैरेलल है, तो ये xy plane में है, ठीक है। ये क्या है, xy plane में है। अगर ये xy plane में है तो हमारे पास z की कितनी वैल्यू है, यहाँ पे 1 है, ठीक है। Z की कितनी वैल्यू है 1, क्योंकि ये देखो इस पे पड़ा है तो z की वैल्यू कितनी है 1, z की वैल्यू है 1, और dA क्या हो जाएगा, dx dy k cap की डायरेक्शन में हो जाएगा, ठीक है, ये k cap की डायरेक्शन में हो जाएगा। तो यहाँ से v dot dA किसके इक्वल हो जाएगा, v की वैल्यू पुट करो। अब यहाँ पे दोनों में x और y very कर रहे हैं, x very कर रहा है 0 to 1 और y भी वेरी कर रहा है 0 to 1। तो यहाँ पे वैल्यू क्या हो जाएगी, y square I cap plus 2xy z की value 1 j cap plus z की वैल्यू 1 2y k cap, और यहाँ पे क्या हो जाएगा dx dy k cap.
तो यहाँ पे देखो क्या बनेगा, के कैप के साथ मल्टीप्लाई करना है तो इसका आई के साथ 0, जे के साथ 0, के कैप के साथ क्या हो जाएगा 1, तो सिर्फ ये बचेगा 2y dx dy, y x और y की लिमिट 0 to 1, 0 to 1। इसकी Integration करो, पहले अगर हम x के विद रिस्पेक्ट करें तो ये बन जाएगी 2y, इसके लिए कांस्टेंट हो जाएगा, x की लिमिट 0 to 1, फिर y के साथ Integration तो ये हो जाएगी 2y आ जाएगा, ठीक है, क्योंकि x की लिमिट्स हैं तो x की जगह वैल्यू पुट करनी है। फिर आ जाएगा 0 to 1 dy। अब Integration करो 2y square by 2, 0 to 1, 2 के साथ 2 cancel, y square 0 to 1, तो 1 माइनस 0 1 आ जाएगा, ठीक है। तो थर्ड की इसके आंसर आ गया है 1, ठीक है। अब हम नेक्स्ट पे जाते हैं, फोर्थ surface कौन सा है, ये वाला सरफेस है, ठीक है। अब अगर हम फोर्थ सरफेस के लिए देखें, ये किसके पैरेलल है, एक तो ये एक्स एक्सिस के पैरेलल है, एक क्या है z के, तो ये एक्स जेड में है, ठीक है। अगर ये एक्स जेड में है तो हमारे पास ये कहाँ पे पड़ा है, y 0 है यहाँ पे, ठीक है। अगर ये एक्स जेड में है तो यहाँ पे पड़ा है, तो यहाँ पे y क्या है, 0 है, तो y की वैल्यू क्या हो जाएगी 0, और x very करेगा 0 to 1 और z very करेगा 0 to 1, ठीक है। बट यहाँ पे देखो dA इस डायरेक्शन में होगा, ठीक है। अब अगर आप इसके लिए बात कर रहे थे, dA इस डायरेक्शन में था, मीन्स जो एरिया वेक्टर था वो पॉजिटिव y direction में था, तो हमने जे कैप लिया है। बट यहाँ पे ये इस डायरेक्शन में है, इस डायरेक्शन में y क्या है, नेगेटिव है, तो dA minus जे की डायरेक्शन में चला गया है, तो dA क्या हो जाएगा, dx dz, but यहाँ पे माइनस जे कैप आ जाएगा क्योंकि ये माइनस जे कैप की डायरेक्शन में है। यहाँ पे ये लगाना मत भूलना, अदरवाइज फिर आंसर गलत हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे v dot dA क्या हो जाएगा, v की value y square i cap, y की वैल्यू तो 0 हो गई है, ठीक है, y की वैल्यू 0 पुट करनी है। फिर ये भी term 0, z square j cap बना है, फिर ये भी 0 बन गई है। फिर यहाँ पे dx dz minus j cap, limits dx की 0 to 1, y की y तो 0 है, z की 0 to 1, तो यहाँ से आ गया है ये 1 हो गया है, 0 to 1 0 to 1 z square dx dz minus, ठीक है, माइनस x के साथ करोगे तो x आ जाएगा, z square x 0 to 1 dz, x की लिमिट्स पुट करोगे 1 आ जाएगा, ये लोअर लिमिट 0, तो ये आ जाएगा 0 to 1 z square आ जाएगा सिंपली, ठीक है। तो यहाँ पे Integration करो z cube by 3 0 to 1, तो ये -1/3 ये बन जाएगा 0, तो -1/3 आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से इसका आंसर आ गया है 1 -1/3, ठीक है। तो ऐसे साइन में गड़बड़ नहीं करनी है, आपने DL देखना है क्या होता है, outward and perpendicular to the surface. अब उसके बाद नेक्स्ट हमारे पास दो सरफेस अभी भी पेंडिंग है, फिफ्थ सरफेस और सिक्स्थ सरफेस, ठीक है। फिफ्थ सरफेस क्या हो जाएगा, फिफ्थ सरफेस ये जो दिख रहा है, ठीक है, ये इतना पोर्शन, ये जो इतना पोर्शन दिख रहा है, ठीक है, ये जो फ्रंट आगे वाला बोल सकते हैं, ठीक है, ये सरफेस क्या हो जाएगा, फिफ्थ सरफेस हो जाएगा। तो फिफ्थ सरफेस के लिए अगर हम देखें फॉर फिफ्थ सरफेस, तो फिफ्थ सरफेस देखते हैं किसके पैरेलल है। ये फिफ्थ सरफेस एक तो वाई एक्सिस के पैरेलल है और एक जेड एक्सिस के पैरेलल है। तो एक्स में पड़ा है, देखो एक्स के इस कॉर्नर पे पड़ा है, तो एक्स की वैल्यू क्या हो गई है, 1। अगर एक्स की वैल्यू 1 हो गई है और वाई वेरी कर रहा है 0 to 1 और जेड वेरी कर रहा है 0 to 1, तो DA area vector क्या है, ये YZ plane में है, ठीक है, ये क्या है, YZ plane में है। अगर ये YZ plane में है तो किसके अलोंग होगा DA, आई के अलोंग होगा और पॉजिटिव की तरफ ही है ये, ठीक है। तो DA क्या हो जाएगा, d y d z I cap. तो यहाँ से v dot DA क्या बन गया है, x की वैल्यू सिर्फ आई कैप वाला सर्वाइव करेगा, ये दोनों तो ज़ीरो हो जाएंगे, तो लिखने की ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ से y square d y d z, limits 0 to 1 0 to 1, यहाँ से 0 to 1 d y y square d y और 0 to 1 d z, ठीक है। तो यहाँ से वाई क्यूब बाई 3 आ जाएगा, 0 to 1 इसका z 0 to 1, तो ये सॉल्व करके 1/3 माइनस 0 ये आ जाएगा 1 माइनस 0, तो इसका आंसर भी कितना आ जाएगा, 1/3 आ जाएगा, ठीक है। तो फिफ्थ का आंसर भी 1/3 बन रहा है।
ठीक है, तो इसकी वैल्यू आ गई है 1/2। अब हमारे पास लास्ट सरफेस बचा है, sixth surface. For sixth surface. अब सिक्स्थ सरफेस है कौन सा? ये अगर फ्रंट वाला है तो बैक वाला ये दिखेगा, ठीक है। अगर इसको दोबारा बना ले, ये है, ठीक है, ये है सिक्स्थ सरफेस। तो ये है किस प्लेन में पड़ा, ठीक है, किसके पैरेलल है ये? एक तो z axis के पैरेलल है और एक y axis के पैरेलल है, तो ये yz plane में है, ठीक है। अगर ये yz plane में है तो x क्या हो जाएगा, 0, ठीक है। यहाँ पे देखो ये इस यहाँ पे पड़ा हुआ है तो यहाँ पे x क्या है, 0 है, तो x 0 है, तो dA क्या होगा, x direction में ही होगा i cap, तो यहाँ पे dy dz। But अगर आप इसको देखोगे, ठीक है, इस सरफेस के इनवर्ड जाएगा, ठीक है, क्योंकि ये सरफेस क्या है, बैक है, ठीक है, ये सरफेस क्या है, बैक वाला सरफेस है, तो जो dA है वो उस तरफ जाएगा। हमने जो ये आई कैप माना है ये बाहर की तरफ माना है, ये हमने बाहर की तरफ माना है, और इसका जो, क्योंकि ये ऐसे सरफेस है, ठीक है, ये क्या है, ऐसे सरफेस है, तो जो dA है वो इस तरफ होगा, ठीक है, ऐसे निकलेगा बाहर की तरफ, तो ये माइनस आई कैप की डायरेक्शन में जाएगा। अगर ये माइनस आई कैप की डायरेक्शन में जाएगा तो यहाँ पे माइनस लेना है, आपने dA का ध्यान रखना है बस, ठीक है, कि क्या लेना है। तो ये आ गया है। अब यहाँ पे y very करेगा 0 to 1 और z very करेगा 0 to 1, तो यहाँ से v dot dA क्या आ जाएगा, वैल्यू पुट करो, x को 0 पुट करना है, सिर्फ आई कैप वाला ले लेते हैं, ये वाला y square dy dz साथ में माइनस का साइन है, लिमिट्स 0 to 1 0 to 1, तो ये हो जाएगा y square 0 to 1 dy 0 to 1 dz, तो minus y 3/3 0 to 1 z 0 to 1, तो ये minus 1/3 minus 0 minus 0 1 minus 0, ठीक है, तो यहाँ से माइनस 1/3 आ जाएगा, तो सिक्स्थ का आ गया है माइनस 1/3। तो अब हमने ये फाइंड करना है, मीन्स सबका सम करना है, ठीक है, सबका सम निकालना है।
तो ये देखो किसके इक्वल हो जाएगा, v dot dA का दिस, ये हो जाएगा 0 प्लस 4/3 प्लस 1 माइनस 1/3, ठीक है, फिर प्लस 1/3 माइनस 1/3, ठीक है। ये कैंसिल हो गए, ये कैंसिल हो गया है, तो यहाँ से 4/3, यहाँ से क्या बने हैं ये 2/3, ठीक है, 2/3 बचेगा, तो यहाँ से 6/3, तो यहाँ से 2 आंसर आ जाएगा, ठीक है, तो इसका आंसर 2 आ जाएगा। अब देखो ये हमने सिर्फ आपको सरफेस इंटीग्रेशन सिखाने के लिए ये मैंने इतना लेंथी किया है, ठीक है। अब यहाँ पे इसका एक बहुत ही शॉर्ट ट्रिक है, चुटकियों में आंसर आ सकता है, ठीक है, कुछ सेकंड में। वो क्या है, ये क्या है, सरफेस है, वो भी क्लोज सरफेस। तो याद करो अगर आप इसके Divergence theorem लगा दो, Divergence theorem क्या थी, del dot V into d tau is equal to close surface S V dot dA। तो यही फाइंड करना है, इसको आप इसके इक्वल लिख सकते हो, सिर्फ क्या निकालना है, डेल डॉट we निकालना है, ठीक है। तो डेल डॉट we निकालो, उसका डेल डॉट we क्या हो जाएगा, curly by curly x I cap, curly by curly z k cap, curly by curly y, sorry यहाँ पे curly by curly y j cap, curly by curly z k cap. फिर v की वैल्यू क्या है, डॉट प्रोडक्ट करना है, y square I cap 2xy plus z square j cap plus 2yz k cap, ठीक है। अब i का i के साथ करोगे 1 हो जाएगा, ठीक है, इसका करोगे डेरिवेटिव 0 प्लस j का j के साथ करोगे 1, यहाँ पे इसका डेरिवेटिव करोगे तो 2x आ जाएगा, ठीक है, प्लस k का k के साथ करोगे 1, z के साथ डेरिवेटिव करना है तो 2y आ जाएगा। तो कितना आ गया है, 2x plus 2y। अब हमने क्या करनी है, वॉल्यूम इंटीग्रेशन करनी है, तो वॉल्यूम इंटीग्रेशन क्या हो जाएगा, 2x plus 2y, ये डेल डॉट we की वैल्यू आई है। Volume integration means dx dy dz, यही होता है। यहाँ पे इस क्यूब को अगर आपने बनाना है तो एक्स वाई जेड आपको क्या रखने पड़ेंगे, 0 to 1 0 to 1 0 to 1 जाएंगी वैल्यूज, 0 to 1 0 to 1 0 to 1, ठीक है। अब करते हैं इसकी इंटीग्रेशन। पहले अगर हम क्या करें, x के विद रिस्पेक्ट करते हैं इंटीग्रेशन, तो क्या हो जाएगा, 2x square by 2 plus 2yx, limits x की 0 to 1 और यहाँ पे y और z की है, ये 2 के साथ 2 कैंसिल, अपर लिमिट पुट करो क्योंकि लोअर लिमिट पे तो ये 0 बना देगा। 0 to 1, 0 to 1, यहाँ पे 1 हो जाएगा प्लस 2y हो जाएगा, फिर dy। अब dy के साथ करो Integration तो क्या बन जाएगा, y plus 2y square by 2, 0 to 1, 0 to 1 dz। यहाँ पे ये कैंसिल, अपर लिमिट पुट करोगे 1 प्लस 1 2 आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे अब 0 to 1 dz, dz के Integration z, limits put करोगे कितना आ जाएगा, 2 आ जाएगा। तो कितना आ गया है इसका आंसर, 2 आ गया है। तो अगर ये फाइंड करना है तो ये निकाल लो, कितना इजी है, सिर्फ कुछ सेकंड का काम है। तो 2 आ गया है, यहाँ से भी तो 2 ही आया था, ठीक है। वो तो सिर्फ surface integration आपको सिखाने के लिए कि कैसे निकालते हैं वो बताया था, ठीक है। तो अगर आपको ये पूछा जाए तो आप यहाँ पे गॉस Divergence theorem लगा के सिर्फ डेल डॉट we निकालना, Integration करो, आंसर आ जाएगा, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, suppose v is equal to 2xz plus 3y square y cap plus 4yz square z cap. Check, इसमें क्या निकालना है, find the value of v dot dA, v dot dl निकालनी है हमें, ठीक है। V dot dl निकालना है और सरफेस हमें ये गिवन है x y z, ये सरफेस गिवन है। I first है, ये सेकंड बात है, ये थर्ड है और ये फोर्थ है।
तो नेक्स्ट है हमारे पास, हमें v dot dA निकालना है, ठीक है। ये v given है और v dot dA बोल रही हूँ, dl निकालना है। तो ये क्लोज्ड है, ठीक है। अब अगर आप इसको देखोगे, यहाँ पे हम क्या लगा सकते हैं, Stoke's theorem लगा सकते हैं। इसको मैं लिख सकती हूँ del cross V into dA। तो हमें ये सॉल्व करने की ज़रूरत नहीं है, डेल क्रॉस we निकालते हैं, ईजीली हो जाएगा, ठीक है। अब डेल क्रॉस we निकालते हैं पहले, तो क्या हो जाएगा, i cap j cap k cap, ठीक है। डेल की value curly by curly x, curly by curly y, curly by curly z। इसकी वैल्यू क्या है, आई कैप है ही नहीं, 0। वाई की वैल्यू है 2xz plus 3y square, फिर है 4yz square. अब अगर आप यहाँ पे देखोगे ये पड़ा किस में है, ये yz plane में पड़ा है। तो अगर yz plane में पड़ा है तो यहाँ पे x क्या हो जाएगा, 0। तो हम x को 0 पुट कर सकते हैं, तो ये टर्म 0 हो जाएगी, ठीक है। ये टर्म 0 बन गई, यहाँ पे सिर्फ 3y square बचेगा। तो यहाँ पे आई कैप क्या हो जाएगा, ये curly by curly y 3y square, curly by curly z 4yz square, ठीक है, माइनस जे कैप, फिर ये हो जाएगा curly by curly x 0, curly by curly z 4yz square plus k cap, फिर आ जाएगा ये curly by curly x curly by curly y 0 3y square, ठीक है। तो यहाँ पे आई कैप मल्टीप्लाई करोगे, y के साथ डेरिवेटिव करना है तो 4z square, इसका करोगे z के साथ डेरिवेटिव करोगे 3y square है ना, तो ये 0 हो जाएगा, माइनस जे कैप, इसका x के साथ करोगे 0, ये 0, प्लस के कैप, इसका x के साथ करोगे 0, फिर 0। तो यहाँ से क्या बचा है, सिर्फ 4z square I cap आया है हमारे पास डेल क्रॉस we. अब इसको देखो, ये सरफेस Integration है, ठीक है, इसकी वैल्यू आई है 4z square I cap. अब ये पड़ा किस में है, ये पड़ा है हमारे पास yz plane में, ठीक है। तो yz plane के परपेंडिकुलर कौन होगा, x ही होगा, ठीक है। तो जो dA है वो क्या हो जाएगा, dy dz I cap, I cap dot I cap 1 हो जाएगा। अब x और z और y कैसे वेरी करेंगे, 0 to 1, 0 to 1 very करेंगे तभी ये कवर हो जाएगा। तो ये हो जाएगा 0 to 1, 0 to 1, तो 4z square 0 to 1 dz 0 to 1 dy यही हो जाएगा। तो यहाँ से 4z cube by 3 0 to 1, y 0 to 1, तो यहाँ पे हो जाएगा 4/3 इंटू 1, तो ये आ जाएगा 4/3, तो इसका आंसर आ जाएगा 4/3। नहीं तो देखो आप dl की Integration करनी थी तो पहले इस पाथ के अलोंग करते, फिर इसके, फिर इसके, फिर इसके, तो आपको 4 बार Integration करनी पड़ती। नहीं आप क्या लगा लो यहाँ पे Stoke's theorem यूज़ करो, फिर 2 सेकेंड में क्या आ जाएगा आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो ऐसे हम गॉस थ्योरम और Divergence theorem को यूज़ करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट टॉपिक अब हम करेंगे नेक्स्ट लेक्चर में। Thank you.